दोस्तों, आज की वीडियो में हम बनाएँगे हलवाई स्टाइल दूध की बर्फ़ी। बहुत सारे लोग कमेंट कर रहे थे कि हमारी जो बर्फ़ी है वो बिल्कुल दानेदार हो जाती है, प्लेन मावा कैसे बनेगा, प्लेन बर्फ़ी कैसे बनानी है वो हमें बताइए। इससे पहले भी मैंने कई वीडियो अपलोड कर रखा है, लेकिन जो तरीका आज बताऊँगा वो बहुत ही ईजी और जल्दी बनने वाली रेसिपी होगी। चलिए फिर बनाना स्टार्ट करते हैं। वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। सबसे पहले हमने यहाँ पे एक पैन लिया है जिसमें हम थोड़ा सा यानी कि एक दो चम्मच पानी डालेंगे। एक दो चम्मच पानी जैसे ही उबल जाए तो इसमें हम एक लीटर दूध डाल देंगे। एक लीटर नॉर्मल वही बफेलो मिल्क है जो हमने यूज़ किया है। टोटल दूध हम दो लीटर यूज़ करेंगे, लेकिन हम दो अलग अलग यूज़ करेंगे, मतलब कि एक एक लीटर करके हम पहले बनाएँगे। तो पहले हम एक लीटर दूध से बना लेंगे, उसके बाद दोबारा फिर एक लीटर दूध से बनाएँगे। तो ये एक लीटर दूध हमने इसके अंदर डाल दिया है। अब ये क्या होता है कि दाना ना बने उसके लिए थोड़ा सा हमें हाफ टी स्पून कॉर्नफ्लावर चाहिए, अरारोट पाउडर जिसको बोलते हैं। तो इसको हम इस बाउल में डालने के बाद अच्छी तरह से थोड़ा सा दूध मिला के घोल लेंगे, ऐसे ये देखिए। अब इससे होगा क्या कि जो आपका मावा है, आप कुछ भी बनाएँगे या जैसे भी बनाएँगे, इसमें कोई भी दाना नहीं बनेगा। तो ये हमने दूध में घोल के अरारोट पाउडर यानी कि कॉर्नफ्लावर या फिर कॉर्न स्टार्च जिसको बोलते हैं, तो वो हमने घोल के इसके अंदर डाल दिया है हाफ टी स्पून। तो हाफ टी स्पून डालने के बाद अच्छे से इसको मिक्स करना है और इसको लगातार उबालते हुए इस मावा को गाढ़ा करना है, मतलब कि दूध को गाढ़ा करना है, मावा की तरह बनाना है। तो एक बार आपने हाई फ्लेम रखना है, बिल्कुल स्टार्टिंग में आप हाई फ्लेम पे कर सकते हो, क्योंकि हाई फ्लेम पे बिल्कुल भी ये नहीं जलेगा स्टार्टिंग में। बाद में जैसे जैसे ये गाढ़ा होता जाएगा आपने गैस का फ्लेम कम करते जाना है। और हाँ, दूध को जब आप इसे उबालें तो स्टार्टिंग से ही लगातार आप इसको चलाते रहें ताकि तले में बिल्कुल भी चिपके ना। बीच बीच में आप स्टार्टिंग में थोड़ा सा छोड़ सकते हैं, लेकिन जब ये गाढ़ा हो जाएगा तब आपने इसको लगातार चलाते रहना है। और जो कढ़ाई यूज़ करना है वो आप चाहे तो नॉन स्टिक कर सकते हैं तो और अच्छी बात है। अगर नॉन स्टिक नहीं है तो आप नॉर्मल आयरन की कढ़ाई या फिर कोई भी जो कढ़ाई आप यूज़ करते हैं घर में वो यूज़ कर सकते हैं। लेकिन आपने ये देखना है कि जो सब्ज़ी बनाने के लिए हम यूज़ करते हैं वो मत यूज़ करना, क्योंकि उसमें ऑलरेडी पीलापन वगैरह होता है तो उससे मावा हमारा काफ़ी ज़्यादा ब्राउन हो जाता है, तो वो मत यूज़ करना। बस इतना देखना कि भारी तले की कढ़ाई हो जिससे कि हम आसानी से मावा बना सके, मावा बिल्कुल भी जले ना। तो ये देखिए, जैसे जैसे मैं इसको लगातार चलाता जा रहा हूँ और 10 से 15 मिनट इसको जैसे ही हो जाते हैं उबलते हुए, तो इस तरह से ये गाढ़ा हो जाता है। देखिए एकदम रबड़ी जैसा हो चुका है गाढ़ा। तो इतना गाढ़ा हमने कर लिया है, अभी तक हमने चीनी नहीं डाला है इसके अंदर। चीनी हम तब डालेंगे जब ये इतना गाढ़ा हो जाएगा। देखिए मतलब कि एक चौथाई रह जाएगा तब, मतलब कि एक लीटर दूध ढाई सौ जब रह जाएगा तब इसके अंदर हम चीनी डालेंगे। अब ये काफ़ी गाढ़ा हो चुका है तो इस टाइम पे हम इसके अंदर चीनी डाल सकते हैं। चीनी मैं डाल रहा हूँ यहाँ पे 80 से 100 ग्राम, एक लीटर दूध में 80 से 100 ग्राम चीनी यूज़ करते हैं हलवाई 80 ग्राम चीनी यूज़ करते हैं। तो 80 ग्राम से बिल्कुल नॉर्मल मीठा रहेगा। आप कम ज़्यादा करना चाहो तो चीनी कम ज़्यादा कर सकते हो। मेनली क्या होता है कि जो मावा दानेदार होता है वो चीनी डालने के बाद ही होता है, तो दानेदार ना हो उसके लिए हमने स्टार्टिंग में कॉर्नफ्लावर डाला था वो अच्छे से दूध में मिक्स करके। तो उसकी वजह से क्या होगा कि ये दूध कितना भी पुराना हो या फिर कैसा भी दूध हो फिर भी दाना इसके अंदर नहीं बनेगा, क्योंकि दूध को क्या करेगा, जो कॉर्नफ्लावर है वो जल्दी से गाढ़ा करेगा और उस जल्दी से गाढ़ा होने की वजह से हमारा जो दूध है वो दानेदार नहीं होगा। देखिए, ये देखिए बिल्कुल परफेक्ट एकदम मावा बन के रेडी है। और इस टाइम पे अगर आपको मावा ही सिर्फ बनाना है, जैसे सिर्फ खोया बनाते हैं ना, तो इस टाइम पे आप इसको निकाल सकते हो क्योंकि ये रेडी है। अगर आप इसे बर्फ़ी बनाना चाहते हो तब आप थोड़ा सा इसको और पका लें, क्योंकि बर्फ़ी जब हम बनाएंगे तो थोड़ा सा उसको जमाना भी रहता है, बर्फ़ी को सेट करना रहता है, तो थोड़ा सा इसको और टाइट करना ज़रूरी है। मैंने आपको बोला था कि हम दो लीटर दूध से बनाएंगे, ये अभी एक लीटर दूध है। एक लीटर दूध का मैंने ऑलरेडी बना के रख लिया था ताकि टाइम बच जाए, मतलब कि आपको बहुत ज़्यादा वीडियो लंबी ना हो और बहुत ज़्यादा आपको वेट ना करना पड़े। तो मैंने यहाँ पे एक लीटर दूध से पहले ही बना के रख लिया था और ये हमने इसी के अंदर डाल दिया है। तो ये दो लीटर दूध का मावा हमारे पास रेडी है। मतलब कि दो लीटर दूध में हमने टोटल अस्सी अस्सी एक सौ साठ ग्राम चीनी डाला था। उसके बाद थोड़ा सा हम इलायची का पाउडर डाल देंगे और अच्छी तरह से बिल्कुल इसको मिक्स करेंगे और पकाएंगे तब तक जब तक कि ये पैन को बिल्कुल अच्छे से छोड़ने ना लग जाए। जब तक कि पैन को अच्छे से ना छोड़े तब तक ही इसको पकाना है। बहुत ज़्यादा अगर आप इसको पकाएंगे तो ये ब्राउन हो सकता है। और साइड में आप ध्यान रखें कि ये जलना नहीं चाहिए, नहीं तो साइड की वजह से क्या होता है कि बहुत ज़्यादा जो मावा है, हमारी बर्फ़ी है, वो ब्राउन हो जाती है। तो इसको ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है, तो साइड में आप जलने का थोड़ा सा ध्यान रखें कि साइड में जले ना, साइड में थोड़ा सा ऐसे स्क्रैप करते रहें। और उसके बाद जब आप दो तीन मिनट इसको चलाते हुए हो जाएंगे आपको, तब ये इस तरह से पैन को छोड़ता हुआ दिखाई देगा। ये देखिए। तो इस टाइम पे हम डालेंगे इसमें एक चम्मच घी। घी इसलिए डाला जाता है ताकि जो बर्फ़ी है हमारी सॉफ्ट रहे लॉन्ग टाइम तक। अगर हम इसे फ्रिज में पंद्रह दिन भी रखते हैं तब भी ये ख़राब नहीं होगी और ऊपर से ड्राइनेस जो सूखा सूखा जा सूखा सूखा सा हो जाता है ना, वैसा नहीं होगा। घी डालने से सॉफ्ट रहेगी हमारी बर्फ़ी अंदर से भी और ऊपर से भी। ये देखिए, इसको मैंने एक दो मिनट और पकाया। अभी ये बिल्कुल अच्छे से पैन को छोड़ना स्टार्ट कर चुका है मावा, तो इसका मतलब है कि ये बिल्कुल रेडी है।
अगर आपको इसे दोबारा से हाथ से चेक करना है तो आप थोड़ा सा इसको हाथ में उठाना उंगली में और उसको गोल गोल बॉल की तरह बना के देखना। अगर ये आपके हाथ में ना चिपके बिल्कुल तो इसका मतलब ये कि बिल्कुल रेडी है। और उसके बाद हम इसको गैस बंद करके फैला देंगे या पंखे के नीचे थोड़ी देर रख देंगे ताकि ये ठंडा हो जाए। तो मैंने इसको ठंडा कर लिया है। अब हाथ लगा सकते हैं, मतलब कि थोड़ा थोड़ा गर्म है। तो मैंने पंखे के नीचे ऐसे ही दस मिनट के लिए रख दिया था। उसके बाद ये अब मैं आपको दिखा रहा हूँ और ये बिल्कुल ठंडा होने के बाद हल्का सा बस गर्म है, हल्का सा गुनगुना गर्म है। तो इस टाइम पे हम इसको मिक्स करेंगे और मिक्स करेंगे और इसको हम बर्फ़ी को किसी भी ट्रे या किसी भी थाली में या किसी प्लेट में हम सेट करेंगे। तो अगर आपके पास कोई बर्फ़ी वाली ट्रे है या फिर कोई भी ऐसी थाली है तो आप उसके अंदर थोड़ा सा ऑयल से ग्रीस कर लेना ताकि हम इसको अच्छे से सेट कर सके। ये देखिए, इसको मिक्स करने के बाद ये काफ़ी ज़्यादा स्मूथ और परफेक्ट हो चुका है। इसको साइड में रखते हैं। अब इस तरह की हमने थाली लिया है। अंदर की साइड आप इसको डाल सकते हो या फिर बाहर की साइड इसको आप ऑयल लगा के थोड़ा सा ग्रीस कर सकते हो। बाहर की साइड मुझे इजी लगता है, बाद में कटिंग करने में इजी रहता है, इसीलिए मैंने बाहर की साइड इसके ऑयल लगा के बर्फ़ी को इसके ऊपर रख दिया है। हाथ से फैला देंगे, जितना भी आप थिकनेस वगैरह रखना चाहो उतना रख सकते हो, कम ज़्यादा भी करना चाहो, पतला करना चाहो इसको बिल्कुल पतला भी कर सकते हो, राउंड शेप दे सकते हो या फिर आप इसको किसी भी शेप में इस तरह से फैला सकते हो। एक्चुअली इस टाइम पे लाइट कट गई है तो लाइट नहीं है, इलेक्ट्रिसिटी अभी नहीं है, तो इसीलिए थोड़ा सा इस तरह से कलर दिखाई दे रहा है। एक्चुअल में ये इतना ब्राउन नहीं है जितना कि आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है। मैं आपको इसको सेट होने के बाद दिखाऊंगा, फिर आपको पता चलेगा ये बिल्कुल परफेक्ट वाइट है। और हाँ, इसे आप 10-15 मिनट के लिए अगर फ्रिज में रख देंगे तो ये और भी ज़्यादा वाइट हो जाएगा। अब हम इसको रख देंगे सेट होने के लिए चार से पाँच घंटे के लिए ऐसे ही। नॉर्मल टेम्परेचर पे रखना है, फ्रिज में नहीं रखना है। फ्रिज में भी चाहो तो रख सकते हो एक दो घंटे के लिए। तो ये हमारी बर्फ़ी पाँच से छः घंटे के लिए हमने रखा और ये बिल्कुल सेट होके अब रेडी है। अब इसको हम कट करेंगे और इसके ऊपर हमने ड्राई फ्रूट वगैरह नहीं लगाया था, बस बाद में हम इसको लगाएंगे, इसीलिए मैंने पहले कोई चांदी का वर्क और कोई भी ड्राई फ्रूट वगैरह नहीं लगाया। आप चाहो तो इस टाइम पे भी लगा सकते हो। बस इस तरीके से हमें पीसेस में कट कर लेना है और उसके बाद इसके जो साइड है वो हम निकाल देंगे। अगर साइड आप कट करना चाहो, थोड़े से पीसेस अगर क्लीन चाहिए तो साइड कट करें, नहीं तो साइड को भी आप रहने दें। उसके बाद इस तरह से पीसेस हम निकाल लेंगे और मैं आपको तोड़ के दिखाऊं, आप देख ही सकते हो कितना सॉफ्ट है, कितना परफेक्ट है हमारी बर्फ़ी और बिल्कुल एकदम जैसे हलवाई की दुकान पे बनाते हैं बिल्कुल सेम टू सेम है। इसको थोड़ा सा ऊपर से ड्राई फ्रूट से गार्निश करेंगे, कटे हुए पिस्ता, बादाम या फिर जो भी आपके पास है ड्राई फ्रूट वो हम इसके ऊपर डाल देंगे और अच्छी तरह से इसको हम एक प्लेट में रख लेंगे इस तरह से। तो आप देख सकते हो काफ़ी अच्छी लग रही है हमारी बर्फ़ी। कैसी लगी दोस्तों वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताइए। ऐसी और वीडियोस के लिए हमें फॉलो और हमें सब्सक्राइब ज़रूर करें और वीडियो को भी लाइक करें। Thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।
तो दोस्तों हमारी ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर आपने हमारे वीडियोस को अभी लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में घंटी वाले बटन को भी ज़रूर दबा लें ताकि आप सभी को हमारी आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। Thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।